प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 26वें अंतर्राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कॉप 26 में हिस्सा लेने के लिए ब्रिटेन की दो दिन की यात्रा पर ग्लासगो पहुँच गए हैं। वहाँ पहुँचने पर ग्लासगो के एक होटल में भारतीय समुदाय ने श्री मोदी का स्वागत किया। कॉप 26 का उच्च स्तरीय खंड विश्व नेताओं का सम्मेलन ब्रिटेन और इटली की सह अध्यक्षता में आज और कल आयोजित किया जा रहा है। सम्मेलन में 120 से ज्यादा देशों के राष्ट्राध्यक्ष और शासनाध्यक्ष भाग लेंगे। ग्लासगो में एक अन्य महत्वपूर्ण कार्यक्रम एक सूरज एक विश्व एक ग्रिड के विजन के अंतर्गत ग्लोबल ग्रीन ग्रिड्स के शुभारंभ से संबंधित है। श्री मोदी ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन के प्रधानमंत्रियों के साथ प्रगतिशील द्वीप राष्ट्रों के लिए बुनियादी ढांचे के विकास की एक नई पहल करेंगे। कॉप 26 के अध्यक्षों द्वारा आयोजित नेताओं के सम्मेलन में जलवायु परिवर्तन, उपशमन, अनुकूलन और स्वच्छ प्रौद्योगिकी नवाचार जैसे मुद्दों पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा।